Hello friend, मैं Sushma मौर्य स्वागत करती हूँ आप सभी लोगों का अपने इस YouTube channel पर। फ्रेंड, आज हम रफू रफू करने का तरीका बताने जा रहे हैं और ये हाथ से रफू होगा। पिछली वीडियो में हमने मशीन से रफू करने का तरीका बताया था और आज की वीडियो में मैं हाथ से करूँगी। तो ये रफू कैसे होगा, इसको हमने छोटे से कपड़े में फ्रेम लगा लिया है, क्योंकि फ्रेम लगा रहता है तो थोड़ा टाइट रहता है, तो रफू करने में हमें आसानी होती है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को कि हमने इतना बड़ा कट लगा लिया है रफू का तरीका बताने के लिए। अब इसमें क्या करेंगे, सुई में डबल धागा डाल डालेंगे इस कपड़े से मैचिंग, और इसको पीछे साइड से ऐसे निकालते हुए हमें कपड़े को बिल्कुल किनारे नहीं लगाना है, सुई को थोड़ा सा हट करके यहाँ से निकालना है, ऐसे इस तरह से, इतना यहाँ पर भी छोड़ते हुए इस तरह से, और इसको हम ऐसे बिल्कुल सटा सटा करके धागे को खींचते हुए पूरी गैपिंग को भर देंगे। बिल्कुल बराबर करना है, बहुत खिंचाव नहीं देना है। बहुत खिंचाव होगा अगर तो हमारा कपड़ा ये सिकुड़ने लगेगा, तो इसमें वो शेप नहीं आ पाएगा। अब फ्रेम को हम ऐसे घुमा लेंगे अपनी तरफ और ये गैपिंग हम इस तरह से भरेंगे। इसमें एक ऊपर एक नीचे इस तरह से धागे को ऊपर नीचे दबाते हुए हमें ऐसे चलाना है, प्लस के निशान की तरह ऐसे। उसके बाद फिर इधर घुमा लेंगे, जैसे करने में आसानी हो। कुल कहने का मतलब यही है कि बिल्कुल इसको इसी तरह से बिल्कुल हमें एक धागा उठाएंगे, एक दबाएंगे, एक उठाएंगे, एक दबाएंगे, इस तरह से हमें मैट होती है, उसी मैट के आकार का ही हमें ये रफू बनाना होता है।
इस तरह से हमारी ये सारी गैपिंग हमें भर लेना है दोनों साइडों से, और उसके बाद पीछे से धागा करके इसको हमें नॉट लगा देनी है। जब हमारा कपड़ा कोई कट पिट जाए तो हमें रफू आना बहुत ज़रूरी होता है फ्रेंड, मशीन से करें या हाथ से करें, तो छोटी मोटी चीज़ के लिए हमें लेके टेलर के पास दौड़ना पड़ता है। इसलिए रफू करना बहुत ही ज़रूरी होता है कि छोटा काम अगर है कुछ हम घर में ही कर लिए, इससे हमारा समय और पैसा दोनों बचता है। तो अगर हम बिगनर हैं, सिलाई सीख रहे हैं, तो ये सब चीज़ें आना बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है। इस तरह से हम नॉट पीछे नॉट लगाकर और इसको हम कट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड, बिल्कुल मैट के आकार का हमारा बन गया है। इधर से गया है, फिर इधर से गया है। और ये थी हमारी छोटी सी वीडियो जो हमें आशा करती हूँ कि आप लोगों को पसंद आया होगा। और अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Thank you.